आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बिंदु जिसका निर्देशांक zero comma zero comma zero है तो बिंदु का समतल three x plus four y minus छः जेड प्लस वन बराबर जीरो में प्रतिबिंब क्या होगा ज्ञात कीजिए, ठीक है। मतलब हमें यहाँ पर इस बिंदु का समतल में क्या करना है, प्रतिबिंब ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले एक समतल बना ले रहे हैं, मान ले रहे हैं कि हमारा क्या हो गया, एक समतल हो गया, ठीक है। ये हमारा एक समतल हो गया और ये हमारा एक बिंदु हो गया, ठीक है, जिसका निर्देशांक क्वेश्चन में दे रखा है। मान लेते हैं इसका ये पी बिंदु हो गया और इसका निर्देशांक क्वेश्चन में दे रखा है zero comma zero comma zero, ठीक है। तो हमसे पूछा जा रहा है कि इस पी बिंदु का इस समतल में प्रतिबिंब क्या होगा बताइए, ठीक है। तो हम मान ले रहे हैं कि ये जो पी बिंदु है इसका प्रतिबिंब ये समतल हो गया, ठीक है, और इसका प्रतिबिंब ये है, ठीक है, ये पी डैश बन रहा है, ये पी डैश, ठीक है, ये पी डैश जिसका निर्देशांक हम मान ले रहे हैं x two comma y two comma z two, ठीक है। ये पी डैश हो गया जो कि पी का क्या है, प्रतिबिंब है। जितना डिस्टेंस ये है यहाँ समतल से ऊपर उतना ही नीचे डिस्टेंस पे ये क्या पी डैश बन रहा है, जो कि क्या है पी का यहाँ पर ये प्रतिबिंब है। और यहाँ पर समतल का समीकरण क्वेश्चन में हमें दे रखा है कितना, तो ये दे रखा है three x plus four y minus छः जेड प्लस वन बराबर जीरो, ठीक है। ये पी डैश है, ये वाला, ठीक है, ये पी डैश है। तो ये समतल का समीकरण दे रखा है, ये पी बिंदु दे रखा है zero comma zero comma zero, जिसका इस समतल में प्रतिबिंब ज्ञात करना है जो कि पी डैश है, अर्थात हमें x two comma y two comma z two का हमें यहाँ पर मान ज्ञात करना है, ठीक है। और इसको हम कुछ समय के लिए मान रहे हैं कि यह है x one comma y one comma z one, ठीक है। तो हम यहाँ पर जानते हैं कि हम लिख सकते हैं कि हम जानते हैं कि हम जानते हैं कि जानते हैं कि ये क्या होता है, x two minus x one, x two minus x one upon x two minus x one upon a. यदि हम इसको मान ले a x plus b y plus c z plus d बराबर जीरो, तो उस केस में होता है x two minus x one बराबर a y two minus y one upon b z two minus z one upon c बराबर minus two into a x one plus b y one plus c z one plus d upon Upon a square plus b square plus c square, a square plus b square plus c square, ठीक है, यही होता है। तो यहाँ से हम हल करके क्या करेंगे, x two y two z two का मान ज्ञात कर लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारा, पहले हम इसको कैलकुलेट कर ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया minus two a x one, a का मान यहाँ पे थ्री हो जाएगा और एक्स वन का मान जीरो, तो थ्री गुने जीरो जीरो, बी का मान यहाँ पर चार और यहाँ पर बी का मान चार हो गया और वाई वन का मान जीरो, तो ये भी क्या हो जाएगा zero. C Z one, C का मान यहाँ पर माइनस है, जेड वन का मान जीरो, तो ये भी क्या हो गया जीरो, प्लस डी, डी का मान यहाँ पर वन है, तो यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉन ए स्क्वायर, तो ए का मान तीन, तो ये हो जाएगा तीन का स्क्वायर कितना नौ, बी स्क्वायर, बी का मान चार, चार के स्क्वायर सोलह, सी स्क्वायर, सी का मान माइनस छः, माइनस छः का स्क्वायर छत्तीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा, अब माइनस टू गुने वन ये हो गया माइनस टू, ठीक है, अपॉन और ये सोलह नौ पच्चीस और पच्चीस और छः कितना हो गया इकतीस, और इकतीस और तीस कितना हो जाएगा इकतीस और तीस इकसठ, तो ये हो गया हमारा इकसठ, ठीक है। तो ये आ गया हमारा यहाँ से माइनस टू अपॉन इकसठ आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हल करके मान निकालेंगे, ठीक है। और ये x two minus x one था, तो एक्स टू का वैल्यू कितना था, तो यहाँ पर एक्स टू का वैल्यू हमें पता नहीं है, लेकिन एक्स वन का वैल्यू जीरो था, तो ये हो जाएगा x two minus zero upon a, a का मान कितना है यहाँ पर, तो ए का मान था तीन, तो ये हो गया तीन, ठीक है। Y two minus y one, y one का मान जीरो है और बी का मान यहाँ पर कितना है, तो बी का मान यहाँ पर है चार, तो ये हो गया चार। Z two minus z one, z one का मान जीरो और यहाँ पर सी का मान कितना है माइनस छः, तो ये हो जाएगा माइनस छः, ठीक है। तो वही यहाँ पर ये हो गया हमारा एक्स टू अपॉन थ्री बराबर वाई टू अपॉन फोर बराबर जेड टू अपॉन सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक बार इसको ले ले रहे हैं x two upon x, x two upon three बराबर माइनस टू अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। अब एक एक करके हल कर लेंगे और एक बार हम यहाँ पर ले ले रहे हैं वाई टू अपॉन फोर बराबर minus two upon sixty one और एक बार ले लेंगे यहाँ पर जेड टू अपॉन सिक्स बराबर minus two upon sixty one को, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा हमारा एक्स टू बराबर क्या हो जाएगा माइनस छः अपॉन सिक्सटी वन और यहाँ से वाई टू बराबर क्या आ जाएगा माइनस आठ अपॉन सिक्सटी वन और यहाँ से जेड टू बराबर क्या आ जाएगा तो यहाँ से जेड टू बराबर हो जाएगा, सॉरी ये माइनस छः है, ठीक है, ये माइनस छः है, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस छः गुने माइनस दो, ये हो गया बारह, तो ये हो गया बारह अपॉन सिक्सटी वन, ठीक है। इस क्वेश्चन में हमें क्या करना था, पी बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना था, पी बिंदु का क्या करना था, प्रतिबिंब ज्ञात करना था, और पी बिंदु का प्रतिबिंब क्या है, पी डैश, अर्थात हमें यहाँ पर पी डैश ज्ञात करना था, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं इसलिए पी डैश का निर्देशांक बराबर, पी डैश का निर्देशांक बराबर, तो ये क्या था, X two comma Y two comma Z two, तो एक्स टू का मान है यहाँ पर माइनस छः upon sixty one, Y two का मान है माइनस आठ अपॉन सिक्सटी वन और जेड टू का मान है बारह अपॉन सिक्सटी वन, ठीक है। तो क्वेश्चन हमें क्या करना था, पी डैश ही ज्ञात करना था, जो कि हमने यहाँ पर ज्ञात किया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात अच्छी तरह समझ में आई होगी। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।